हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है शिवम और आज हम देखेंगे एक ऐसे जिसका नाम है Dream Children, जिसे लिखा था चार्ल्स लैम ने। इसमें चार्ल्स लैम ने दोस्तों अपनी एक पर्सनल लाइफ की एक स्टोरी बताई है छोटी सी, और ये एक रेवरी है। रेवरी उसे कहते हैं दोस्तों जो दिन में सपना देखा जाता है। तो बेसिकली इसमें चार्ल्स लैम जो रहेंगे ना दोस्तों, वो सपना देखेंगे और वो दिन में देखेंगे सपना बेंच पर बैठ के। ये जो मेरे बगल में है यही चार्ल्स लैम का भूमिका निभा रहे हैं। तो आइए देखते हैं वो सपने में क्या देखते हैं और वो कैसे सोते हैं। हाय, मेरा नाम है चार्ल्स लैम्स। एक बार मैं गार्डन में घूमता हुआ थक गया था तो मैं रेस्ट करने का सोचा और मैं अपने गार्डन के बेंच पर बैठकर टायर्ड फील करने लगा और वहीं पे लेट गया। और उसी दोपहर को मैंने एक सपना देखा कि मेरे बच्चे आ रहे हैं जिसका नाम है जॉन और एलिस। तो चार्ल्स लैम्स इसी तरह अपने गार्डन के बेंच में बैठकर सो जाते हैं और वहाँ पे उनके बच्चे यानी कि उनका बेटा जॉन और उनकी बेटी एलिस उसे कहानियों के बारे में जानना आते हैं कि आखिर हमारे जो बड़े थे वो कैसे थे। यानी मेरी जो ग्रैंड मदर है, उन बच्चों की जो ग्रैंड मदर थी जिसका नाम था फील्ड, वो कैसी थी, जो कि चार्ल्स लैम की माँ लगेगी। उसके बाद चार्ल्स लैम्स की बीबी यानी कि उन बच्चों की माँ जिनका नाम था विंटर टोन, उनके बारे में जानने आते हैं। और लास्ट उनके अंकल यानी कि चार्ल्स लैम के भाई जॉन लैम के बारे में वो बच्चे जानने के लिए वहाँ आते हैं। उनकी दादी फील्ड के बारे में वो बताते हैं कि वो काफ़ी बड़े घर में रहा करती थी। इस घर से काफ़ी बड़ा घर था वो, और वहाँ पे वो ऐसे रहा करती, वो वहाँ की मालकिन हो, पर वो थी सिर्फ एक केयर टेकर। वो घर हमारे आज के घर से काफ़ी बड़ा था और तुम्हारी दादी फील्ड वहाँ एक बॉस की तरह रहा करती थी। और ये बड़ा सा मकान बच्चों नॉर्थ फोर्थ वे में था, ऐसा चार्ल्स अपने बेटा बेटी को बताते हैं। उस बड़े से घर में एक छोटी सी चिमनी थी जिस पे कुछ लिखा था। वो चिमनी वुडन की बनी हुई थी और उसमें आग जलता रहता था और उसके ऊपर में जहाँ वाइट पोर्शन आपको दिख रहा है वहाँ पे एक पोयम गड़ा हुआ था। ऐसा चार्ल्स लैम अपने बच्चों को बताते हैं। और उस पोयम का नाम था the children in the wood, जो कि चिमनी में छपी थी। पर जब वहाँ पे एक बड़े मालिक यानी कि मालिक चेंज हो जाते हैं, तब उस चिमनी जो वुडन चिमनी थी उसे हटा करके संगमरमर की चिमनी लगा दी जाती है। उसमें कुछ पोयम्स नहीं थे, सिर्फ और सिर्फ वो संगमरमर की चिमनी थी।
इसके बाद चार्ल्स अपने बच्चों को अपनी दादी की अच्छाइयों के बारे में बताते हैं कि वो काफ़ी ज़्यादा रिलीजन्स पूजा पाठ करने वाली महिला थी। लोग उसकी दादी को काफ़ी ज़्यादा रिस्पेक्ट करते थे। वो एक अच्छी डांसर भी थी और एक काफ़ी निडर औरत भी थी। निडर इस तरह थी बच्चों कि वहाँ पे दो भूत रहा करते थे, पर तुम्हारी दादी उन्हें अच्छा भूत कहकर उन्हें अपने साथ रहा करती थी। मैं जब भी अपनी माँ के साथ यानी तुम्हारी दादी के पास छुट्टियाँ बिताने जाया करता था तो मैं बहुत मज़ा किया करता था, पर उन्हें कैंसर की बीमारी थी और तुम्हारी दादी फील्ड काफ़ी कम उम्र में ही चली गई। उनके फ्यूनरल में काफ़ी लोग आए थे और काफ़ी हताश थे वो। इनसे पता चलता है कि तुम्हारी दादी को वो कितना पसंद करते थे और कितना रिस्पेक्टेबल थी तुम्हारी दादी। ऐसा चार्ल्स बताते हैं अपने बच्चे लोगों को उनकी दादी के बारे में। इसके बाद वो कहते हैं, इसके बाद चार्ल्स लैम अपने भाई जॉन स्लैम के बारे में बच्चों को बताते हैं कि वो काफ़ी अच्छे व्यक्ति थे। उन्हें तुम्हारी दादी फील्ड काफ़ी ज़्यादा पसंद करती थी, मुझसे भी ज़्यादा। वो काफ़ी सुलझा हुआ और काफ़ी अच्छा व्यक्ति था। तुम्हारे चाचा काफ़ी अच्छे थे बच्चों, ऐसा चार्ल्स लैम बताते हैं। वो इतने अच्छे थे कि एक बार तुम्हारे पापा का जब टांग टूट गया था यानी चार्ल्स लैम्स का, तो वो अपने कंधे पे तुम्हारे पापा को बिठाकर घूमा करता। पर जब तुम्हारे चाचा यानी कि जॉन स्लेम्स की पैर टूटी तो मैं उसे कंधे पर उठाकर नहीं घूम सका जिस तरह वो घूमा करता था। उसके सारे पार्ट्स ख़राब हो गए थे। डॉक्टरों ने कह दिया था कि वो अब नहीं बचेगा। इसके बाद बच्चे काफ़ी ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं और कहते हैं कि बस पापा अब चाचा के बारे में ज़्यादा ना बताएं। पर चार्ल्स लैम्स अंतिम बार बस यही कहते हैं कि काश तुम्हारे चाचा मेरे भाई वापस आ पाते, मुझे उनसे माफ़ी मांगनी थी क्योंकि मैं उन्हें कंधे पर कभी बैठा ना सका और मेरा भाई चला गया, काश वो फिर से आ सकता। और उसके बाद चार्ल्स लैम रो पड़ते हैं और उन बच्चों को उनकी माँ के बारे में बताते हैं जो कि काफ़ी खूबसूरत महिला थी। वो कहते हैं और तुम्हारी माँ का नाम विडियटोन था मेरे बच्चों। तुम्हारी माँ इतनी ज़्यादा खूबसूरत थी कि सात सालों तक हमारा रिलेशन रहा, पर मैं भूल गया था कि मेरी शादी तुम्हारी माँ से नहीं हुई और तुम दो बच्चों को मेरी गोद में देखकर तुम्हारी माँ चल बसी। तुम दो बच्चों का निशानी वो मुझे तो दे गई, पर वो वापस लौट कर नहीं आई।
शादी करने तक वो मुझसे नहीं आई और बिना शादी के वो इस दुनिया को छोड़कर चली गई। उसके बाद चार्ल्स लैम्स अपने बच्चों को ध्यान से देखते हैं और कहते हैं, चार्ल्स कहते हैं कि तुम दोनों का चेहरा एलिस के चेहरे से काफ़ी ज़्यादा मिलता है। वो इतना कह रहे होते हैं कि बच्चे कुछ धुंधले से होने लगते हैं और उनकी आँखों से ओझल हो जाते हैं। इसके बाद वो जग जाते हैं और वो समझ जाते हैं कि वो एक कहानी सोच रहे होते हैं। और यहीं पे दोस्तों यह ऐसे ख़त्म हो जाती है। आपको यह ऐसे कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएँ और प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। Thank you दोस्तों।